उस वक्त कप्तान सुबमन गिल को रहा नहीं गया जब जोनी बैस्टो विकट के पीछे धुरू जुरेल को सभी के सामने स्लेज करने लगे माहुल गर्म हो चुका था सारा मैदान हैरानी की मुद्रा में यह सब घटित होता देख रहा था कि तभी अचानक पीछे से कुछ आबा आ जाई और वो घटित हो गया जिसकी आप और हम कल्पने भी नहीं कर सकते जी हाँ दोस्तों इंडियन टीम का डॉमिनेशन अब इंगलेंड टीम के चहरे पर फ्रेस्टेशन के तौर पर साफ देखा जा सकता है इस वक्त टीम इंडिया इंगलेंड को इनिंग से हराने की रहा पर अगरसर है इसी दोरान जब धुरू जुरेल विकेट के पीछे से अ जोच का आता